अब देखो, पुनः अब यहाँ पर उसी विषय को आप सभी ध्यान से सुने। कर्म बंध और सांख्य दर्शन की इस प्रक्रिया में आपको कर्म, पुद्गल की वर्गना और जीव के साथ कैसे उसका बंध हो रहा है, इसको तो समझना ही पड़ेगा। भावार्थ बहुत अच्छा दिया जा रहा है। सांख्य मत के ऐसे श्रद्धान को रखने वाले व्यक्ति से आचार्य महाराज कह रहे हैं। क्या सांख्य मत के ऐसे श्रद्धान को रखने वाले व्यक्ति से आचार्य कह रहे हैं? सांख्य मत क्या है, इस पर ध्यान देना आप सबको जरूरी है, क्योंकि जब तक मूल मान्यता आपके ख्याल में नहीं आएगी तो आप बात को पकड़ नहीं पाएंगे। सांख्य मत में जीव को सर्वदा शुद्ध माना गया है और अकर्ता माना गया है, और अगर ऐसी मान्यता रखेंगे तो संसार का तो अभाव ही हो जाएगा, संसार बनेगा ही नहीं। इसी बात का स्पष्टीकरण दिया जा रहा है। गाथाएं पिछले क्रम से चल रही हैं। समय सार ग्रंथ की 123वीं, 124वीं, 125वीं गाथा का सार आप सबके बीच में रखा जा रहा है। गुरुवर आचार्य श्री विशेष रूप से टीकाओं का आधार बना करके व्याख्याओं को स्पष्ट करते हैं। हम लोग संघ में थे, आचार्य श्री ने समय सार पढ़ाया। एक बार पढ़ने में ही पूरा विषय थोड़ी आता है, पर ज्ञान तो आगे बढ़ जाता है ना। और कितनी बार आचार्य श्री संघ में समय सार जैसे महान ग्रंथ को पढ़ा चुके, अनेकों बार टीकाओं के माध्यम से। जैसे आचार्य महाराज जी की बहुत सरल टीका, संस्कृत की टीका, पद खंडना रूप टीका, एक एक शब्द का शब्द को तोड़ तोड़ करके अच्छे से भावों को बताना, गुणस्थान परक बात करना, कथन करना, ताकि पाठक पढ़ने वाला कहीं भ्रमित ना हो। इन विवक्षाओं को समझने में बहुत से लोग भ्रमित भी हो जाते हैं। हाँ, देखिए, विशेष रूप से ध्यान से सुने। सांख्य मत के ऐसे श्रद्धान को रखने वाले व्यक्ति से आचार्य महाराज कह रहे हैं कि तू जीव को सदा शुद्ध मानता है। क्या तू जीव को कौन? सांख्य मत वाला जीव को सदा शुद्ध मानता है। इससे तो यह कहा नहीं जा सकता कि जीव में पुद्गल कर्मों का बंधन है। अब तुमने जीव को सदा शुद्ध मान लिया तो ये बात तो कही नहीं जाएगी कि जीव में पुद्गल कर्मों का बंधन है और पुद्गल को सदा ही नित्य मानता है। पुद्गल को भी तो सदा एक जैसा नित्य मानता है। इससे यह भी नहीं कहा जा सकता कि पुद्गल स्वयं कर्म रूप हो गया। जब पुद्गल का परिणमन ही तुमने नहीं माना, उसे अपरिणामी मान लिया, तो फिर ये भी नहीं कहा जा सकता कि पुद्गल स्वयं कर्म रूप हो गया है। अतएव पुद्गल को सदा परिणाम रहित मानना पड़ेगा। आपकी मान्यता से पुद्गल को अपरिणामी ही मानना पड़ेगा। जैसे सांख्य मत में जीव को सर्वथा शुद्ध अकर्ता माना है, ऐसा ही जब आत्मा हो जाएगा। क्या सर्वथा शुद्ध और अकर्ता जैसा माना है सांख्य मत में, ऐसा ही जब आत्मा हो जाएगा तब सब आत्माएं सदा सिद्ध रूप ही रहेंगी। तो जैसे सांख्य मत में जीव को सर्वथा शुद्ध अकर्ता माना है, ऐसा ही जब आत्मा हो जाएगा, कैसा हो जाएगा? सर्वथा शुद्ध और अकर्ता रूप हो जाएगा, तब सब आत्माएं सदा सिद्ध रूप ही रहेंगी। ऐसा मानने से संसार का अभाव हो जाएगा। किसका अभाव हो जाएगा? संसार का अभाव हो जाएगा।
ऊपर की गाथाओं में, ऊपर की गाथाओं में यह सिद्ध किया गया है कि सांख्य मत जो जीव को सदा शुद्ध मानता है, सांख्य मत जो जीव को सदा शुद्ध मानता है, उसके मत से संसार नहीं बनता। क्या सांख्य मत जो जीव को सदा शुद्ध मानता है उसके मत से संसार नहीं बनता, क्योंकि स्वयं बिना निमित्त के पुद्गल कर्म जीव के साथ लगकर उसे अशुद्ध नहीं कर सकते। हाँ, निमित्त के बगैर जीव के राग द्वेष परिणाम का निमित्त पाए बगैर पुद्गल की कोई भी वर्गना, हाँ, कर्म का रूप नहीं ले सकती। और जब कर्म का रूप नहीं लेगी तो फिर उसका कर्म का बंध भी नहीं होगा। और यदि पुद्गल को सदा नित्य माना जाएगा तो भी कर्म का संबंध जीव के साथ नहीं बन सकता। अब पुद्गल को सदा नित्य मान लो तो भी कर्म का संबंध जीव के साथ नहीं बनेगा, क्योंकि ऐसी दशा में, कैसी दशा में, ऐसी दशा में पुद्गल के परिणमन नहीं हो सकता। पुद्गल के परिणमन नहीं हो सकता जिसमें स्वयं परिणमन शक्ति नहीं है उसे कोई अन्य रूप नहीं कर सकता। इससे यह सिद्ध हुआ कि जीव के अशुद्ध भावों का निमित्त पाकर, अशुद्ध भाव यानी राग द्वेष का निमित्त पाकर पुद्गल वर्गना ज्ञानावरणादि द्रव्य कर्म रूप परिणमन करती है। इससे पुद्गल में किसी अपेक्षा कर्म रूप होने की शक्ति है। इससे पुद्गल में किसी अपेक्षा कर्म रूप होने की शक्ति है। यह सर्वकथन व्यवहार नय से है। अतः जो शुद्धात्मिक रस का अनुभव करना चाहें उनके लिए हे है, ये सब त्यागने योग्य है। उन्हें तो अभेद रत्नत्रय स्वरूप आत्मज्ञान की शरण लेकर स्वभाव में गुप्त रहना योग्य है। क्या सार समझे आप सभी लोग? इसका सार ये है कि अगर हम राग द्वेष ना करें तो कोई भी पुद्गल की वर्गना कर्म नहीं बनेगी, और जब कर्म नहीं बनेगी तो जीव के प्रदेशों के साथ हमारे साथ उसका कर्म बंध नहीं होगा।
अब नहीं तो चाहते हैं, राग द्वेष नहीं करना चाहते, फिर भी होता है तो कर्म का बंध होता है। अब कर्म का बंध होता है तो फिर क्या करें? कर्म को काटने का उपाय करो, कर्म को काटने का उपाय करो। महाराज कैसे कटें कर्म बताओ ना आप। उठाओ कुल्हाड़ी, लाओ लकड़िया, काटना शुरू करो। हैं, लकड़ी लाओ, कुल्हाड़ी लाओ, कटो, काटो काटो। अरे तुम्हें कुल्हाड़ी से तुम्हारी लकड़ी नहीं कट पा रही तो तुम कर्म क्या काटोगे? अभी तो कर्म के बंधन में लगे हो। फिर भी अगर आप दान पूजा से लगे हो, सम्यक दर्शन की भावना में हो, धीरे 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 कर्म कटते जाएंगे और अंधेरा छटता जाएगा। हाँ, अंधेरा छटता जाएगा। प्रतीक्षा तो करना पड़ेगी, अंधेरा एकदम छटता थोड़ी है। महाराज बहुत परेशानी है, आशीर्वाद दे दो, सब परेशानी दूर हो जाए। अच्छी बात है, श्रद्धान होना चाहिए, आशीर्वाद से फर्क भी पड़ता है, लेकिन अकेले आशीर्वाद से ही सब ठीक होता जाता, करना धरना तो फिर कुछ नहीं करना पड़ता। करना पड़ता है। हाँ, आशीर्वाद तो बाद में काम आता है, पहले तुम्हारा भाव होना चाहिए। अब स्वाध्याय चल रहा, श्रावक लोग तो वंदना करने आए, दर्शन करके जाना चाह रहे, अब दुविधा में है, हैं महाराज जी का आशीर्वाद लिए बगैर कैसे जाएं? और अब स्वाध्याय का विराम कब होगा पता नहीं। महाराज जी का तो स्वाध्याय चल ही रहा है, चल ही रहा है, थोड़ा ही और रह गया, ज़्यादा नहीं है, विराम होने वाला है। देखिए इतनी बड़ी बात है कि गृहस्थ को विश्वास तो रहता है, लेकिन उतना वो पालन नहीं कर पाता है। उसकी भूमिकाएं अलग-अलग प्रकार की होती हैं, लेकिन लक्ष्य अगर बना लिया तो फिर धीरे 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 अंधेरा छटने लगता है।
और ज्ञान का प्रकाश मिलने लगता है। मेहनत तो करना पड़ती है, मेहनत किए बगैर किसी का कोई काम बनने वाला नहीं। हाँ, तोरी सकल जगदंद फंद <laughs> निज आत्म ध्यावो। क्या सोच रहे हो? हैं? क्या सोच रहे हो? बहुत एकाग्रता से कुछ है लीनता में, कर्मबंध के विषय में सोचना पड़ेगा। कैसी कैसी व्याख्याएं आचार्यों ने लिखी हैं। तोरी सकल जगदंद फंद निज आत्म ध्यावो। कहना तो सरल है भैया, लेकिन दंद फंद छूटते थोड़ी हैं जल्दी हैं। एक आचार्य महाराज कहते कि संसार की समस्याएं तो ऐसी हैं, कैसी हैं? चरस चलते थे पहले, घड़ियों में पानी भर भर के आता था और रहट घड़ी वो ऐसे ऐसे घूमता था। अब जैसे ही देखा पानी से भरे घड़ी आ गई, चलो गिर गया पानी, अब तो खाली हो गई होंगी। अरे ऊपर की घड़ियां जितनी खाली होती हैं, कुएं में अंदर पानी में उतनी घड़ियां और भर जाती हैं। जैसे तैसे सिर दर्द ठीक किया सो गर्दन में दर्द आ गया। अब गर्दन का ठीक किया, पीठ में आ गया। है, सही बात है ना। अब पीठ का ठीक किया, घुटनों में आ गया। अब बताओ, जा रहा ही नहीं, स्थान बदल रहा है। एक समस्या से छुटकारा पाता नहीं शराबग्रस्त कि दरवाजे पर दूसरी खड़ी है। यहाँ ठीक रहेगा ऐसा कर लो, यहाँ ठीक रहेगा ऐसा कर लो, तो करता है। करते समय थोड़ा अच्छा भी लगता, कुछ दिन अच्छा रहता, फिर कोई ना कोई समस्या आ जाती, फिर कोई ना कोई परेशानी खड़ी हो जाती। क्या करें, इसी का नाम तो संसार है। पद्यानुवाद देखो, आचार्य जी ने बहुत अच्छा पद्यानुवाद लिखा। तीनों गाथाओं के पद्यानुवाद नीचे लिखे हुए हैं। जो जीव में जड़ बंधा न स्वयं बंधा है, वो कर्म रूप ढलता न स्वयं सदा है। ऐसा त्वदीय मन का यदि भाव होगा, तो मित्र पुद्गल नहीं परिणामी होगा।
किंबा स्वयं न ढलती विधि वर्गनाए, कर्मत्व में सहज पुद्गल की घटाएं। साम्राज्य सांख्य मत का फिर तो चलेगा, संसार का फिर पता रह ना सकेगा। संसार का कोई पता नहीं है कि नहीं है, चला जाएगा। आत्मा स्वयं परिणमा कर पुद्गलों को देता बना विधि मनो विधि शक्तियों को। आश्चर्य है जड़ नहीं परिणामी वैसे, आत्मा उन्हें परिणमा सकता ही कैसे। तीनों गाथाओं का आचार्य श्री ने विशेष रूप से भावों को स्पष्ट करते हुए पद्यानुवाद किया। ग्रंथ की गाथाएं हैं, आचार्य प्रणीत गाथाएं हैं। अब क्या करें, शास्त्रों की गाथाएं तो ज्ञानवर्धक हैं और हमारी तुम्हारी गाथा तो बस इतना ही है, गा और था, गा और था, गा में और था में लगे हुए हैं। करूँगा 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 करूँगा, गा रहा ना, करूँगा करूँगा, करो भैया करूँगा, गा, किया था किया था किया था किया था किया था था, तो करूँगा गा और किया था था। संसारी प्राणी की ये गाथा चली आ रही है। इस गाथा से बचने के लिए और सही समझ पाने के लिए आचार्य प्रणीत ग्रंथों की गाथाओं को समझना बहुत ज़रूरी है। और एक बार अगर ये गाथाएं पढ़ने को मिल गईं और अच्छे तरह तरीके से कोई पढ़ाने वाला समझाने वाला मिल गया तो हमारा तुम्हारा काम बन गया। बस इसी शुभ भावना से विराम देता महावीर भगवान की।